हेलो साथियों, मैं आर्यन जायसवाल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel wireless IQ classes में। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल से पता होगा, मैं कि मैं आपको UPSI previous year paper math के सॉल्व कराने जा रहा हूं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। इससे दोस्तों आपको सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी जैसे जैसे मैं वीडियो अपलोड करता जाऊंगा। और दोस्तों इसकी पीडीएफ मेरे telegram channel पे आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च करिएगा वायरलेस आईक्यू क्लासेस, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइएगा। दोस्तों मैं आपको महेश मिश्रा का पूरा हल कराने जा रहा हूँ बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरा सपोर्ट कीजिए सभी लोग। मैं चाहता हूँ मैं आपको लाइव आके ये पढ़ाऊँ, तो प्लीज़ दोस्तों इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं लाइव आके आपको ये बता सकूँ सारी बुक। चलिए दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये आपका सत चौदह तारीख तो चौदह तो चौदह तारीख को आपका एग्ज़ाम हुआ था 2017 में। ये आपका सेकंड शिफ्ट का पेपर है UPSI. दोस्तों ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आपके जितने भी यूपी के एग्ज़ाम होंगे, कोई भी एग्ज़ाम हो, हमेशा सारे क्वेश्चन इसी से आएंगे। बहुत ही अच्छा लेवल था UPSI का। तो देखते हैं आपको कितने क्वेश्चन आते हैं इसमें। चलिए फिर दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फिर इसमें इक्यासी नंबर से स्टार्ट था मैथ का सेक्शन, तो ठीक स्टार्ट करते हैं। बोला है कि दो अंतर्यान पाइप ए और बी एक टंकी को क्रमशः 10 घंटे और 15 घंटे में भरते हैं। अगर वे दोनों एक साथ काम करते हैं तो टंकी तो टंकी कितने समय में टंकी कितने समय में कितने समय में टंकी भर जाएगी, इसका मतलब है। तो ठीक है दोस्तों, बोला है कि ए जो है वो 10 घंटे में भर देता है और बी जो है वो 15 घंटे में भर देता है। आपको पता है टोटल एलसीएम लेके मानते हैं, एलसीएम आपका आ जाएगा 30। इनकी जो क्षमता आएगी डायरेक्ट भाग दीजिए, ये आएगा 3, ये आएगा 2, ये इनकी क्षमता आ गई है। तो, तो पूछा है कि दोनों मिलकर 30 था, दोनों जब मिल जाएंगे टोटल कितना होगा, 3 2 5। कितनी देर में भर देंगे, 5 से काटिए 6 घंटे में आप ये भर देंगे। ये देखिए दोस्तों आपका ए ऑप्शन राइट आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ समझ गए होंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था कि ये क्रमचय समचय प्रायिकता से क्वेश्चन आए हुए थे पेपर में। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट दोस्तों, मैं आपको सारी थ्योरी पढ़ाऊंगा, लेकिन ये आज टेस्ट है तो मैं इसको टेस्ट जैसा पढ़ा रहा हूँ। मैं किसी दिन संडे को वीडियो शायद सोच रहा हूँ मैं इसको टॉपिक पे बना दूँ। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों जो आप लोग कभी नहीं पढ़ते हैं। ठीक, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। इसमें बोला है कि आर्टिकल शब्द के अक्षरों को हर संभव तरीके से क्रमबद्ध किया जाता है, स्वर के सम स्थानों पर आने की संभावना ज्ञात कीजिए।
तो ठीक है दोस्तों, इसमें बोला है कि स्वर, अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा तो मैं आपको समझा रहा हूँ इसका मतलब क्या कहता है। देखिए इसमें बोला है शब्द कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात शब्द हैं। तो सात शब्द बना, एक दो तीन चार पाँच छः सात। सात में बोला है कि स्वर जो है वो सम स्थान पे आना चाहिए। तो दोस्तों एक स्वर यहाँ पर आएगा, एक स्वर यहाँ पर आएगा, एक स्वर यहाँ पर आएगा, क्योंकि सम स्थान ये होता है ना, दो चार छः, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएंगे जो बचेंगे आपके व्यंजन, तो ठीक है। इसमें बोला है कि संभावना ज्ञात कीजिए, मतलब प्रायिकता का क्वेश्चन है, लगेगा क्रमचय संशय से, लेकिन प्रायिकता बता दिए। तो इसमें देखिए दोस्तों, आप सबसे पहले ये पहले वाले स्थान पे आप क्या नंबर लिख सकते हैं। आप कहोगे कि ये जितने भी नंबर लिखे हैं आपके नंबर, देखिए इसमें बोला है कि चार हैं, अगर आप यहाँ लिख दीजिए चार, इसमें व्यंजन हैं, चार व्यंजन हैं और कितने तीन आपके स्वर हैं। तो ठीक है, इसमें बोला है स्वर केवल स्वर स्थान पे आना चाहिए। तो आप यहाँ पे सबसे पहले चार में से कोई भी कोई भी व्यंजन रख सकते हैं, कोई भी शब्द रख सकते हैं ना, चार व्यंजन है, चार में से कुछ भी रख सकते हैं। तो ठीक है, आप चार में से कोई भी एक शब्द रख सकते हैं। फिर आप मल्टीप्लाई लगाइए। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप यहाँ पे क्या बताया था, सम वो आना चाहिए, सम सम स्थान पे स्वर आना चाहिए। स्वर हैं कितने आपके, तीन। तो यहाँ पर आप तीन में से कोई भी एक शब्द रख सकते हैं। इसका मतलब ये है, जब आपको समझाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो आज ऐसे समझ लीजिए, कभी आपने पढ़ा नहीं होगा तो आज शायद समझ में ना आए। फिर दोस्तों नेक्स्ट पे देखिए, ये देखिए, फिर अगला क्या आया, व्यंजन की बारी आई। व्यंजन में आपने एक तो चूज़ कर लिया है, चार, आप बचे कितने दोस्तों, तीन व्यंजन बचे। ठीक, तीन के बाद क्या आएगा, ये फिर बारी किसकी आ गई, सम की। सम में क्या बोला था, व्यंजन, व्यंजन थे तीन, तीन में से आपने एक तो रख चुके हैं, बचे कितने आपके, दो। समझ गए होंगे दोस्तों। फिर अगली बारी किसकी आ गई, फिर व्यंजन की बारी आ गई। व्यंजन दोस्तों आपने चार रख दिए, बचे फिर तीन, जब तीन रख दोगे तो फिर कितने बचेंगे आपके, दो व्यंजन। ठीक, फिर बारी किसकी आएगी, स्वर की। स्वर जब दोस्तों आपने तीन स्वर थे, दो फिट कर चुके हैं, एक ये वाला एक ये वाला, आप केवल एक ही स्वर आप फिट कर पाओगे, वो भी लास्ट में। अब दोस्तों अब क्या बचा आपका, व्यंजन। व्यंजन भी आपका एक बचेगा, वो भी लास्ट में बचेगा। ये आपकी टोटल आ गई है, ये आपका टोटल। और प्रायिकता आपको पता है कि ऊपर आता है जो फेरेबल होता है और नीचे आता है टोटल फेरेबल। तो टोटल आपका क्या आएगा, टोटल देखिए संख्या कितनी है, शब्द गिन लीजिए सात, तो आप नीचे डायरेक्ट सात फैक्टोरियल लिख दीजिएगा। सात फैक्टोरियल का मान कितना होता है, मैं ये लिख देता हूँ, आपने पढ़ा होगा। सात मल्टीप्लाई करते चले जाइए छोटे तक, सात के बाद छः के बाद पाँच के बाद चार के बाद तीन के बाद दो के बाद एक, ये आपका होता है। तो आप दोस्तों इसको काट लीजिए, देखिए ये आ गया आपका, कैसे काटेंगे आप, चार तिया बारह, तो आप डायरेक्ट यहाँ से चार तिया बारह काट दीजिए। देखिए बारह पूरा पूरा मैं काट दे रहा हूँ बारह। फिर आपका क्या बचा, तीन दूनी छः, ये देखिए आप छः काट सकते हैं यहाँ से। फिर दोस्तों आप क्या काटोगे, दो से दो, कितना बच गया, एक बटे पैंतीस। ये देखिए आपका राइट आंसर आ गया, ये आपकी टोटल संभावना हो जाएंगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों, मैं दावा करता हूँ अस्सी प्रतिशत लोग ये सवाल छोड़ के आए होंगे, लेकिन अब आप ये सवाल नहीं छूटेगा। मैं आपको सारा कंसेप्ट वाइज पढ़ाऊंगा, क्रमचय, समुच्चय और प्रायिकता। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए UPSI का लेवल बहुत अच्छा आया था। तो चलिए दोस्तों फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आशा करता हूँ समझ गए होंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने समझाया आपको। फिर आपका तिरासी नंबर क्वेश्चन है, राम और बाला क्रमशः चार दशमलव पाँच और पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक्स से चलना शुरू करते हैं। वे दिए एक ही दिशा में चलते हैं तो सात घंटे बाद उनके बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों अगर वो एक ही तरफ चलते हैं, देखिए एक्स कोई स्थान है, अगर ये कोई चलते हैं, ये स्पीड चलते हैं पाँच की और ये चलते हैं भाई साहब फोर चार दशमलव पाँच की, तो आप ऐसे ही बता दोगे जब आप कहीं भी आप जाते हो, कोई आप साठ की रफ्तार से जा रहे हो, आपके पीछे से कोई बंदा सत्तर की रफ्तार से जा रहा है, पीछे से कोई आता है सत्तर से आ गया तो दोस्तों आपसे आगे चला जाएगा। वो भी मात्र अगर आप दोनों बराबर चलोगे तो मात्र दोनों के बीच का अंतर दस की रफ्तार का होगा। और जब दोस्तों आप साठ किलोमीटर प्रति घंटा से जाते हैं और कोई जब सामने से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा से आते हैं तो आप देखोगे वो तुरंत ही आपसे कितनी दूर चला जाता है। तो आप समझ जाते हो कि इसकी चाल मेरे चाल में ऐड हो गई। जब विपरीत में जाते हो तो चाल ऐड हो जाती हैं और जब सेम डायरेक्शन में जाते हो तो चालें घट जाती हैं। तो ठीक दूरी पूछा है, दूरी बराबर होता कितना है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। तो स्पीड देखिए कितनी है, स्पीड मैंने क्या कहा था, एक ही दिशा में जाती है तो घट जाती है, घटा दीजिए।
पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई समय, समय कितना लगता है? सात घंटे। तो ठीक है, मल्टीप्लाई कराइए, सात पना पैंतीस, पॉइंट लगा तीन दशमलव पाँच किलोमीटर। देखिए राइट आंसर वन हो गया। आशा करता हूँ समझ गए होंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, एक अपार्टमेंट को 2013 में 10 लाख रुपए में खरीदा गया और बारह हज़ार रुपये मासिक किराए पर उसे दो वर्ष के लिए किराए पर दे दिया गया। तो ठीक है दोस्तों, मैं आराम से समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश कीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इसमें बोला है कि बारह हज़ार रुपये मासिक किराया, तो ठीक है, बारह हज़ार रुपये मासिक किराया और दो साल तक भैया दिया है किसी को किराया, मतलब हम आपने दस लाख का ख़रीदा, फिर आप सोचेंगे कि इसमें क्या किया जाए, तो आप इसको किसी को रेंट पे दे देते हैं तो आपका फ़ायदा हो जाता है। तो ठीक है, बारह हज़ार रुपये आपने रेंट का किराया रखा एक महीने का और दो वर्ष तक दिए रखे हैं, तो दो वर्ष में होते कितने महीने हैं? चौबीस महीने तक आपने उससे पैसे घसीटे हैं। तो ठीक है, आप मल्टीप्लाई कराइए, ज़ीरो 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 बारह चौक अड़तालीस के आठ बचा चार, बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस। आपने दोस्तों उससे दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये कमा लिए उस रेंट से। तो उसने बोला है कि लागत मूल्य पर तीस प्रतिशत का लाभ लेकर बेच देता है, तो वह कितने पर अपार्टमेंट को बेचा जाना चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, था कितना आपका, अब ये अलग आ गया, दस लाख था, दस लाख तीस प्रतिशत पे जब आप लाभ पे लेके बेचोगे तो एक सौ तीस बटे सौ का बेचोगे। ठीक है, मल्टीप्लाई कराएंगे, कितना आ गया आपका, तेरह लाख। इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, तेरह लाख। तेरह लाख में दोस्तों आप एक चीज़ देखिए, दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये आपको मिल चुके हैं। भाई साहब आपको पहले से ही रेंट से दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये मिल चुके हैं, तो अब आप कितने पे बेचोगे, क्योंकि उसे केवल तीस प्रतिशत का ही लाभ चाहिए, तो तीस प्रतिशत टोटल लाभ ये हो गया, और उसे पहले से ही दो लाख अट्ठासी हज़ार मिल चुके हैं, तो अब आप कितने का बेचोगे, तो इसमें माइनस कर दीजिए। जब आप माइनस करोगे दो लाख अट्ठासी, तेरह लाख में दो लाख अट्ठासी हज़ार, तो आपका बचेगा दोस्तों दस हज़ार बारह, दस लाख बारह हज़ार रुपये। ये आपका राइट आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा क्वेश्चन था, समझ गए होंगे, नहीं बहुत लोग इसको समझ समझ ही नहीं पाते होंगे, तो इसको बस मेरा कहने का मतलब है आप इसको आराम से देखिए, आप समझ जाएंगे तुरंत ही। अच्छा क्वेश्चन था ये भी, UPSI का लेवल बहुत अच्छा आया था वो दोस्तों, तो इस बार भी बहुत अच्छा लेवल आएगा, तो मैं इससे भी बेस्ट लेवल आपको प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप मेरे साथ लगे रहिए। तो ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ये देखिए दोस्तों, क्रमचय समुच्चय का सवाल आया। तो ठीक है, मैं आपको पूरा टॉपिक पढ़ाऊँगा किसी दिन, तो आप मेरे साथ लगे रहिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं जल्द से जल्द, मेरा मतलब है कि मैं आपको लाइव आके पढ़ाऊँ। तो प्लीज़ इस मेरे अभी एक हज़ार सब्सक्राइब नहीं हुए हैं, तो जैसे एक हज़ार सब्सक्राइब होंगे तो मैं आपको लाइव भी पढ़ाना स्टार्ट कर दूँगा, वो आपके लिए बहुत ही बेस्ट होगा। तो ठीक, इसमें बोला है कि आठ पुरुष और सात महिलाओं के समूह में कितने प्रकार से छः पुरुष और चार महिलाओं का चयन किया जा सकता है। तो दोस्तों चयन कैसे करते हैं, ये कम्बोने से क्रमचय और समुच्चय का सवाल है। क्रमचय में होता है बैठाना और संचय में होता है चयन करना। तो संचय मतलब कम्बोनेशन, मतलब सी से डोनेट करते हैं आप इसको। तो ठीक है, आठ पुरुष हैं, आठ में चुनना कितने को है, आठ सी सिक्स। दोस्तों इतने चुनना है। अब आप मल्टीप्लाई लगाइए, अगला अगला और लगाए ना तो और मल्टीप्लाई होता है। फिर बोला है कि सात महिलाएँ हैं, सात महिलाओं में चुनना कितने को है, सात को। बस दोस्तों इतना ही आपको करना है, लेकिन आपको इसको सॉल्व करना भी आना पड़ेगा। तो इस, आप इसको कैसे सॉल्व करोगे, मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ। देखिए आप कैसे सॉल्व करते हैं, ऊपर तो आप डायरेक्ट वही लिख दीजिए करिए आठ, नीचे क्या लिखते हैं आप, ये दोनों का अंतर लिखा करिए, लेकिन फैक्टोरियल में दोनों का अंतर कितना हो गया टू, और बस नीचे वाला ही सेम उतार दीजिए, वो भी बिल्कुल फैक्टोरियल में। ये ये लिखने का इसका तरीका होता है। तो बहुत लोग ये इसको लिख ही नहीं पाएंगे, तो सब लोग छोड़ के आएंगे। इसको भी दोस्तों कम से कम मात्र तीस परसेंट लोग कर पाए होंगे, बाकी छोड़ चुके होंगे। तो ठीक है, अगला देखिए ऊपर क्या बताया था, ऊपर वाला ऊपर ही लिख दीजिए सेवन फैक्टोरियल। नीचे क्या बताया था, दोनों का अंतर एक बार, तो अंतर कितना हो गया थ्री फैक्टोरियल, और एक बार क्या लिखोगे आप नीचे वाला केवल फोर फैक्टोरियल। आशा करता हूँ समझ गए होंगे। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए बस। आठ को आप क्या लिख सकते हैं, आठ फैक्टोरियल को मैंने बताया था एट सेवन, अब आप सिक्स को बस यहीं रोक दीजिए सिक्स फैक्टोरियल, क्योंकि नीचे भी सिक्स फैक्टोरियल आप इससे काट सकते हैं आसानी से। दो को क्या लिख सकते हैं, केवल दो, दो इंटू वन तो वन ही रहेगा। सिक्स से सिक्स आप काट सकते हैं। मल्टीप्लाई सेवन को क्या लिख सकते हैं, सॉरी सेवन को seven multiply six multiply five. आप फोर के बाद डायरेक्ट आप फोर फैक्टोरियल लिख दीजिए, क्योंकि ये फोर फैक्टोरियल से कट जाएगा डायरेक्ट। तो आप इसको ऐसे लिख दीजिए, तीन को क्या लिख दोगे, तीन मल्टीप्लाई दो, और चार फैक्टोरियल को डायरेक्ट ऐसे लिखा रहने दीजिए, चार से चार काट देंगे आप, ये तीन दूनी छः से छः कट गया, ये दो से कट गया चार, ये कितना बचा ऊपर सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस मल्टीप्लाई पैंतीस। तो ठीक है, अब आप इसको गुणा करा लीजिए, आप इसको गुणा का करा लीजिएगा तो आपका 980 राइट आंसर आ गया। आशा करता हूँ दोस्तों समझ गए होंगे, बहुत ही आराम से बताया है। तो आपके लिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक होते हैं। हर हर दोस्तों बैच में कम से कम तीन क्वेश्चन आए थे प्रोबेबिलिटी और क्रमचय समुच्चय और समुच्चय और बहुलक वाले सवाल से कम से कम पाँच क्वेश्चन आए थे। तो ये पाँच क्वेश्चन आपका सिलेक्शन रोक देगा। तो मैं आपको सारे टॉपिक पढ़ाऊँगा, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, मेरा सपोर्ट करिए सभी लोग। फिर अगला क्वेश्चन है कि छियासी नंबर क्वेश्चन है, एक ज़िले में कुल नागरिकों के दस प्रतिशत को अपराध की सज़ा मिली, परंतु कुल अपराधियों में से बीस प्रतिशत अपराध करने करने के बाद भी बच गए। तो ठीक है दोस्तों, देखिए इसमें बोला है कि बीस प्रतिशत अपराध करने के बाद बच गए, बीस प्रतिशत अगर बच गए, बीस प्रतिशत अगर बच गए तो दोस्तों हमेशा हंड्रेड होता है, तो अस्सी लोगों को सज़ा मिली होगी, सज़ा मिली होगी, सही है, मतलब अस्सी लोगों को सज़ा मिली है, बीस लोगों को सज़ा नहीं मिली है। लेकिन उसमें क्या बोला है कि केवल सज़ा दस प्रतिशत लोगों को ही मिली है। तो ठीक है, आप दस प्रतिशत की वैल्यू ये देखिए अब आ गई अस्सी, और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक जीरो इसमें बढ़ाया तो एक जीरो इसमें बढ़ा दी आठ सौ, मतलब टोटल जनसंख्या आपकी आठ सौ थी, ठीक है ना, आठ सौ। अब इसमें पूछा क्या गया आपसे कि नागरिकों की कुल संख्या के कितने प्रतिशत अपराधी हैं। तो ठीक दोस्तों देखिए अपराधी हैं दस, टोटल कितने थे आपके आठ सौ, मल्टीप्लाई हंड्रेड, काट दीजिए दो जीरो दो जीरो को दिया, नहीं दोस्तों आठ दस बटे आठ, एक मिनट रुकिए थोड़ा गड़बड़ हो रहा है। बीस लोग थे, बीस परसेंट सज़ा नहीं मिली और अस्सी, आठ सौ हो गए आपके, बीस प्रतिशत को सज़ा नहीं मिली है और ये आपके अस्सी हो गए हैं। तो अब आप इसको क्या करेंगे, सौ प्रतिशत की दस प्रतिशत अस्सी, एक बराबर आठ सौ, दस प्रतिशत।
दस प्रतिशत था इसमें, तो ये दोस्तों यहाँ पे एक ज़ीरो और होगा। अब आप काट लीजिएगा, मैंने देखा नहीं ऊपर, वो देखिए जब एक नीचे वो प्रतिशत हटाओगे तो ऊपर ज़ीरो लग जाएगा, तो जब काटोगे आप इसको साढ़े बारह प्रतिशत राइट आंसर आ जाएगा। ये आपका ऑप्शन नंबर ए वाला। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, सत्तासी नंबर क्वेश्चन है, 500 मिली मिली घोल में नारियल पानी और तरबूज के रस का अनुपात तीन अनुपात दो है। तरबूज के रस की कुछ मात्रा घोल में मिलाई जाती है। देखिए दोस्तों, मैं इसको रेशियो मेथड से बता रहा हूँ, नहीं बेसिक मेथड आप कर सकते हैं, तो मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। देखिए इसमें बोला है कि तीन अनुपात दो है, क्या है नारियल मतलब कोकोनट वाटरमेलन। अब बोला है कि कुछ तरबूज मिलाया जाता है रस, तो एक अनुपात एक हो जाता है। दोस्तों आप इतना बताइए, मिलाया क्या जाता है तरबूज, लेकिन आप इसमें देखिए चेंज कोकोनट में क्यों हो रहा है, तो हाँ बात तो सही है, तो इसका मतलब आप इसमें तीन से मल्टीप्लाई कराइए तभी आप कोकोनट आपको बराबर करना है। जब तीन से मल्टीप्लाई कराओगे कितना आ जाएगा, थ्री रेशियो थ्री। अब आप देखिए कोकोनट बराबर हो गया, वाटरमेलन कितना मिलाया गया, दो से तीन हो गया, एक रेशियो मिलाया गया। तो पहले आप देखिए तीन दो पाँच, पाँच की वैल्यू देखिए ऊपर दी है आपकी पाँच सौ एम एल, पाँच सौ एक की वैल्यू आ गई हंड्रेड, तो एक, एक रेशियो मिलाया था तो एक रेशियो का मान देखिए आपका आ गया हंड्रेड मिली लीटर। ये आपका राइट आंसर हो गया, देखिए ऑप्शन नंबर डी। समझ गए होंगे, बहुत ही अच्छा रेशियो से बताया मैंने। फिर अगला क्वेश्चन है अट्ठासी नंबर, राजू एक्स दूरी वाई की गति से तय करता है। देखिए दोस्तों मैंने इसका फार्मूला बताया था आपको, जब आपसे इस तरह का सवाल पूछता है तो फार्मूला क्या बताया था, एस वन पहली चाल मल्टीप्लाई एस टू, ये एस वन था ये एस टू था, नीचे आपका क्या आता था time S one S two, नीचे आपका आता था दोस्तों इनका difference S one S two का डिफरेंस, और यहाँ आता था टाइम। तो बस यही सब फार्मूला आपको लगाना है। तो फार्मूला आप कैसे लगाओगे, बोला है कि पहले चाल हमको पता नहीं, तो पहले मान लीजिए आप एस थी स्पीड, फिर इसमें क्या बोला है कि पाँच से बढ़ा लेता है, तो एस, ये एस थे देखो, एस में पाँच जब आप बढ़ाओगे तो मैंने क्या बताया था, नीचे अंतर आता है, नीचे एस से एस कट जाएगा, नीचे केवल बचेगा पाँच। मल्टीप्लाई क्या बोला था, समय, समय है आपका तीस, ये आप बराबर कर लीजिए, तीस मिनट में घंटे में चेंज कर लीजिए साठ। फिर उधर क्या बोला है, इसे ही आप बोला है कि स्पीड में तीन किलोमीटर प्रति घंटा धीरे कर दे, तो ठीक है, पहले एस थी तो एस माइनस तीन, नीचे क्या आता है अंतर तीन मल्टीप्लाई, अब क्या बोला है तीस मिनट अधिक लगते हैं, तीस बटे साठ। दोस्तों ये देखिए तीस बटे सात कट जाएगा, अब ये एस से एस कट जाएगा, हम मल्टीप्लाई करा दीजिए, कितना बचेगा, तीन से मल्टीप्लाई कराओगे थ्री एस प्लस पाँच तीन पंद्रह बराबर फाइव एक्स माइनस पाँच तीन पंद्रह। ये आप देखिए दोस्तों इधर ले जाइए, घट जाएगा टू एक्स, ये पंद्रह पंद्रह हो जाएगा तीस, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी पंद्रह। एक्स की वैल्यू जब पंद्रह आ गई तो आप किसी भी समीकरण में एक मान रख दीजिए, मैंने कहा इसमें आप मान रख दीजिए, आप इसमें भी रख सकते हैं, आंसर आ जाएगा। तो एस की एक्स की जगह पे आप पंद्रह रखेंगे, सॉरी एस है एस, तो एक्स की जगह पे आप जब पंद्रह रखोगे देखिए पंद्रह पंद्रह मल्टीप्लाई पंद्रह में तीन घटाओगे बारह, नीचे क्या बचा तीन, वहाँ क्या बचा तीस बटे साठ को आप डायरेक्ट एक बटे दो लिख सकते हैं। तो काट दीजिए आप, तीन दूनी छः दूनी बारह, पंद्रह दूनी तीस किलोमीटर आपका राइट आंसर आ गया। अच्छा क्वेश्चन था ये भी, तो आप समझ गए होंगे ऐसा करता हूँ, बहुत ही अच्छे से बताया मैंने, बहुत ही अच्छा लेवल था दोस्तों इसका। देखिए ये रीजनिंग का क्वेश्चन है लेकिन मैथ में दिया हुआ था तो मैं इसको बता दे रहा हूँ। बोला है कि 9 जून 2011 को सोमवार था, तो 7 दिसंबर 2011 को कौन सा दिन होगा? तो ठीक है दोस्तों, 9 जून, देखिए जून में होते कितने महीने, आप कहोगे सॉरी जून में कितने दिन होते हैं, आप कहोगे तीस। तीस में जब आपके नौ दिन निकल चुके हैं, तीस में जब आपके नौ दिन निकल चुके हैं तो कितने दिन बचेंगे आपके, इक्कीस दिन बचेंगे जून। फिर आपका क्या आता है जुलाई, जुलाई आपकी इकतीस की होती है, अगस्त भी आपकी इकतीस की होती है, सितंबर आपका तीस का होता है, सितंबर के बाद अक्टूबर आपका इकतीस का होता है, नवंबर आपका तीस का होता है, दिसंबर आपका इकतीस का होता है। लेकिन इसमें पूछा कितना है, केवल सात तक, तो इधर मैं लिख देता हूँ सात। या तो आप इन सबको जोड़ लीजिए, नहीं तो आप डायरेक्ट पहले सात से काट ही लीजिए। पहले जब आप सात से काटोगे, सात त्रिक इक्कीस, तो केवल आपका यहाँ पे जीरो बचेगा। जहाँ जहाँ सात का पहाड़ा आपको मिलता चला जाए बस वहाँ से आप काटते चले जाइए, नहीं तो आप पहले जोड़ोगे फिर सात से भाग करोगे, तो इससे बढ़िया पहले ही सात से ना काट दीजिए। जब आप इसको सात से काटोगे, सात चौको अट्ठाईस, यहाँ कितना बचेगा तीन शेषफल। इसको जब फिर काटोगे तीन शेषफल, इसको जब काटोगे दो शेषफल, इसको काटोगे तीन शेषफल, इसको काटोगे दो शेषफल, इसको काटोगे तो पूरा पूरा कट जाएगा। अब एक चीज़ यहाँ से आपको पता लगे कि इकतीस के महीने में तीन ऑड डे आते हैं और तीस के महीने में दो ऑड डे आते हैं। ठीक, जब आपको इतना आ गया और शॉर्ट करना है तो फिर आप जहाँ जोड़िए सात जहाँ तक मिले काट दीजिए। देखिए तीन दो पाँच दो सात, ये काट दीजिए। मैंने क्या बताया था, शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ। अब कितने बचे, तीन तीन छः। अब तो दोस्तों काट नहीं पाओगे, सात सात से हमेशा छोटा लाना है ऑड डे, मतलब कि छः दिन आपको ज़्यादा जाना पड़ेगा सोमवार में। सोमवार में आप छः दिन ज़्यादा जाओगे, ये क्या फ़ायदा ज़्यादा जाने से, इससे अच्छा एक दिन कम आ जाओ। बात तो वही है, अगर आप सात दिन होते हैं तो छः दिन ज़्यादा चले जाओ या तो एक दिन कम आ जाओ, तो नहीं तो आप कोई फ़ायदा नहीं। छः दिन आगे जोड़ लीजिए, सोमवार में छः जोड़ के मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनिचर इतवार, इतवार मतलब क्या होता है, रविवार। तो आया तो आप मैंने क्या था सोमवार में माइनस कर तब भी आपका संडे आ जाएगा, और नहीं तो तब भी आपका जोड़ के कर सकते हैं आपका। देखिए सी ऑप्शन राइट हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है नब्बे नंबर क्वेश्चन है, इंद्रन अपनी वस्तुएँ बेचकर दस प्रतिशत लाभ कमाता है। देखिए मैंने क्या था, जब इस तरह क्वेश्चन है वस्तु मूल ना मालूम हो तो सौ माना करिए। देखिए जब आप दस परसेंट लाभ पर बेचोगे, एक सौ दस का बेचोगे तो आपको पता हो गया। उसके लागत मूल्य में चालीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई। भैया पहले सौ की थी, अब एक सौ चालीस की वृद्धि कर दी गई। और वह अपना बिक्री मूल्य चालीस प्रतिशत बढ़ा लेता है, मतलब पहले बिक्री मूल्य एक सौ दस था, चालीस प्रतिशत बढ़ाओगे तो आप डायरेक्ट एक सौ चालीस बटे सौ लिख सकते हो। मैंने आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ। तो काट दीजिए, ग्यारह से काटो, ग्यारह को चौवालीस, चार ग्यारह कम ग्यारह चार पंद्रह। अब क्या बोला है, लाभ का नया प्रतिशत। अब 140 की वस्तु एक सौ चौवन का बेच देते हो, कितने का लाभ होता है दोस्तों, चौदह का लाभ होता है। किस पे, नीचे क्या होता है सीपी, मैंने बताया था सीपी पे हमेशा लाभ प्रॉफिट लेते हैं। चौदह चौदह काट दोगे, इतना काट दोगे, कितना आपका आ गया, दस प्रतिशत आपका राइट आंसर आ गया। समझ गए दोस्तों, आशा करता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज मैंने दस सवाल लिए हैं, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं दोस्तों, और बाकी मैं आपको कल प्रोवाइड करा दूंगा। बहुत ही अच्छा लेवल था, तो मैं आपको बस बताऊंगा कि प्रायिकता भी बता दूंगा, क्रमचय समुच्चय। दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन बहुत आए हैं UPSI में, मैं आपको दिखाऊंगा। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.